हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है प्रशंसा। ननद के लिए कितना भी कर लो परंतु सास कभी भलाई नहीं देती। भाभी लो अपनी साड़ी, यह साड़ी मुझे पसंद नहीं है, पायल ने अपनी भाभी अनामिका से कहा, जो कुछ दिन पहले अपनी ससुराल से आई थी। गर्मियों की छुट्टियों में कुछ दिन अपने मायके में रहने के लिए। एक हफ्ता रुककर आज वह वापस अपने पति के साथ अपनी ससुराल जा रही थी। तब उसकी भाभी ने उसे एक साड़ी भेंट की थी, जिसे देखकर पायल और उसकी मम्मी का मुंह बन गया था। अनामिका की समझ में नहीं आ रहा था कि साड़ी में ऐसी क्या बुराई है जो पायल को पसंद नहीं आई। अब से पहले उसने पायल को अनेक साड़ियां भेंट की थी, परंतु पायल को कभी भी उसकी किसी भी साड़ी में कमी नहीं नजर आई थी। उसके द्वारा दी हुई साड़ी की वह बहुत प्रशंसा करती थी। इस बार भी वह पायल के लिए अच्छी साड़ी खरीद कर लाई थी, लेकिन पायल को साड़ी पसंद न आने पर वह उसे कोई दूसरी साड़ी देने के लिए कमरे में गई तो जैसे ही उसने साड़ी रखने के लिए सूटकेस खोला तो उसकी आंखें आश्चर्य से खुली रह गई थी, क्योंकि किसी ने उसके सूटकेस में रखी साड़ियों को उलट-पुलट कर रखा था। अपनी उल्टी पुल्टी साड़ियों को देखकर वह सारा माजरा समझ गई थी। दरअसल कुछ दिन बाद उसकी बड़ी बहन की पच्चीसवीं एनिवर्सरी थी। उसके लिए भी वह एक साड़ी खरीद कर लाई थी, जो ननद के लिए लाई साड़ी से थोड़ी महंगी थी। उसकी बहन उसे हमेशा उसके जन्मदिन पर अच्छी अच्छी साड़ियाँ और कपड़े देती थी, इसलिए उसने सोचा क्यों ना मैं बहन की सालगिरह पर अच्छी सी साड़ी दूं। ननद को तो वह हर तीज त्योहार पर और गर्मियों की छुट्टियों में जब भी वह घर आती हमेशा अच्छी साड़ी देती थी, परंतु बहन को साड़ी देने का यह उसका पहला मौका था, इसलिए वह अपनी बहन के लिए थोड़ी महंगी साड़ी खरीद लाई थी और उसने दोनों साड़ियों को सूटकेस में रख दिया था। जब वह रसोई में खाना बनाने के लिए गई तब उसकी सास और ननद ने सूटकेस खोलकर साड़ियों को देख लिया था। तब बहन की साड़ी देखकर दोनों का मुंह बन गया था। अनामिका अपनी बहन के लिए लाई हुई साड़ी सूटकेस से निकालकर पायल को देने लगी तो पायल गुस्से में बोली, यह साड़ी आपकी बहन के लिए है, मैं इसे नहीं लूंगी, अपनी बहन को ही दे देना। तभी उसकी सास बोली, यदि तुझे साड़ी देनी ही थी तो पहले देती, क्या जरूरत थी तुझे दो तरह की साड़ी लेकर आने की, दोनों साड़ियाँ एक ही कीमत की लेकर आती। परंतु तू ऐसा क्यों करती बहू, तुझे तो ननद से ज्यादा अपनी बहन प्यारी है। सास की बात सुनकर अनामिका का मन दुखी हो गया था। वह दुखी स्वर में बोली, मम्मी जी, मैं जितना प्यार अपनी बहन से करती हूँ उससे ज़्यादा प्यार पायल से करती हूँ। मैं पिछले पाँच सालों से दीदी को कभी उनके जन्मदिन पर, कभी तीज त्योहार पर, तो कभी गर्मियों की छुट्टियों में उनकी मनपसंद साड़ी दिलवाती हूँ। अब की बार भी मैं उनके लिए अच्छी साड़ी लेकर आई थी। किसी ने ठीक ही कहा है, ननद के लिए कितना भी कर लो सास कभी भलाई नहीं देती, परंतु बहन के लिए जरा सा कर दो तो हंगामा खड़ा हो जाता है। मेरी दीदी ने मुझे हमेशा दिया ही है, यदि एक साड़ी मैं उनके लिए थोड़ी महंगी ले आई तो क्या हो गया। आप तो अनेक बार मेरे साथ ऐसा करती हैं जब भी घर में कोई फंक्शन होता है।
आप दीदी के लिए हमेशा उनकी मनपसंद महंगी साड़ी लाती हैं और मेरे लिए सस्ती साड़ी लेकर आती हैं, तब आपने नहीं सोचा जब आप ऐसा करती होंगी तो मुझे कैसा लगता होगा। मैंने तो कभी यह नहीं कहा कि आप दीदी को मुझसे ज़्यादा प्यार करती हैं। कभी कभी गृहस्थी में ऐसा हो जाता है जब घर में खर्चों के कारण पैसे कम पड़ जाते हैं। इस बार बच्चों के एडमिशन, किताब, कॉपी और ड्रेस में पैसा ज़्यादा खर्च हो गए, इसलिए मजबूरी में ऐसा हो गया। परंतु आपकी पेंशन तो आपके पास ही रहती है, जिसमें से खर्चों के लिए आपसे कोई एक पैसा भी नहीं मांगता। फिर भी आप अनेकों बार मेरे साथ ऐसा करती हैं। अनामिका की बातें सुनकर उसकी सास का चेहरा उतर गया था। उनसे कुछ कहते नहीं बना था। वह शर्मिंदगी भरे स्वर में अनामिका से बोली, तू जो साड़ी पायल के लिए लाई है वही दे दे उसको। वैसे भी कीमत कपड़ों की नहीं प्यार की होती है। मुझे पता है तू पायल से बहुत प्यार करती है। आज के बाद मैं तुम्हारी निष्ठा पर कभी उंगली नहीं उठाऊंगी। सास की बात सुनकर अनामिका के चेहरे पर मुस्कान आ गई थी। उसने प्यार से वह साड़ी पायल को दे दी थी। पायल ने भी खुशी से साड़ी स्वीकार कर ली थी। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।